सुबह के सात बज गए, अभी तक देवरानी उठी ही नहीं, ना कोई किचन से आवाज़ ही आ रही है। चल क्या रहा है? अरे बच्चे लोगों के स्कूल जाने का टाइम हो जाएगा अभी। देखती हूँ महारानी जी क्या कर रही हैं। अरे बाप रे, सुबह के सात बज गई। अरे अभी तक मैं उठी नहीं, नाश्ता कब बनेगा? बच्चे लोगों के स्कूल जाने का टाइम हो जाएगा।
कहाँ जा रही हो तुम?
अरे जी, सात बज गई है, बच्चे लोग अभी स्कूल जाएंगे, अभी तक नाश्ता कुछ नहीं बना है, फिर बच्चे लोग भूखे चले जाएंगे स्कूल।
अरे तुम्हें रात भर बुखार में तप रही थी और तुम्हें सुबह उठ के खाना बनाना है। घर में भाभी भी तो है ना, भाभी बना देगी नाश्ता, बच्चों का टिफिन। चुपचाप लेटे रहो, उठने की कोई ज़रूरत नहीं है। और दुकानें खुल जाएं उसके बाद मैं दवाई लेकर आता हूँ।
वाह देवर जी वाह, बन गए आखिर आप जोरू का गुलाम।
क्या मतलब है भाभी?
कुछ नहीं देवर जी, मतलब समझाने बैठूंगी तो बच्चों का खाना टिफिन कौन बनाएगा? आपकी बीवी तो आराम फरमा रही है। अभी बताती हूँ माँ जी से। सुनिए जी, मैं जैसे तैसे काम कर लेती हूँ सुबह का। देखा ना भाभी क्या क्या बोल के गई है। अब पक्का जाके मम्मी जी से शिकायत करेंगी, उल्टा सीधा बोलेंगी, घर का माहौल खराब होगा जी।
तुम भी ना कुछ ज़्यादा ही सोचती हो। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए तुम आराम करो, ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। मैं हूं ना।
रामा रामा रटते रटते बीती रे उमरिया, रघुकुल नंदन कब आएंगे प्यासी रे नजरिया। राम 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 राम। अरे साढ़े सात बज गई, आज नाश्ता चाय कुछ मिलेगा कि नहीं घर में? कहीं बर्तन तक की आवाज नहीं आ रही किचन से। हो क्या रहा है? बहू, ओ बहू, अरे बहू छोटी कहाँ है? आज नाश्ता चाय कुछ देगी या नहीं? कहीं कुछ आवाज ही नहीं आ रही। अरे माँ जी, वो क्या चाय नाश्ता देगी, मैडम जी तो अभी आराम फरमा रही हैं, सो रही हैं अभी। और तो और मैं देखने गई तो देवर जी बोलते हैं भाभी बना लेगी चाय नाश्ता, तुम तो आराम करो। अरे बच्चे लोगों के स्कूल का टाइम हो रहा है, अब क्या वो भूखे स्कूल चले जाएं? खैर उससे देवरानी को क्या लेना देना, उसके बच्चे थोड़ी ना है, बच्चे तो मेरे हैं, भूखे जाएं चाहे कुछ भी हो। क्या अभी तक सो ही रही है? हाँ माँ जी, बोल रही है तबीयत खराब है मेरी। अब पता नहीं माँ जी रात भर में कैसी तबीयत खराब हो गई, वो भी इतनी कि सुबह उठ के नाश्ता भी नहीं बना सकती बच्चों को। रात में तो अच्छा भला हमारे साथ खाकर ही सोई थी, अब सुबह लेट से उठेगी तो कैसे बनेगा, उठा ही नहीं। अब उठने में लेट करेगी, फिर बोलेगी तबीयत खराब है। फिर आप ही बताओ बच्चे लोगों का कैसे टिफिन बनेगा? उसका क्या, मेरे बच्चे स्कूल जाएंगे तो टीचर की डांट तो इनको सुननी पड़ेगी ना।
सूरज, ये मैं क्या सुन रही हूँ? बहू अभी तक सोकर नहीं उठी?
माँ, सुमन की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। रात भर उसको बहुत ज़्यादा बुखार था, दवाई भी नहीं थी उसको देने के लिए। अभी भी उसका सर दर्द हो रहा है, इसलिए मैंने ही बोला कि आराम कर ले। वो तो बेचारी उठ रही थी।
वाह बेटा वाह, कैसे अपनी बीवी की ज़ुबान बोलने लग गया है। अरे ऐसे कैसे रात भर में इतनी बीमार हो गई?
हद करती हो मम्मी आप। अरे किसी को बीमारी बताकर आती है क्या कि रात है कि सुबह है? वैसे भी रोज़ के काम तो हमेशा सुमन ही करती है। अगर आज उसकी तबीयत ख़राब है तो आप लोगों में से कोई नाश्ता खाना नहीं बना सकता क्या घर का?
देखा मम्मी, देखा देवर जी को।
अभी आप तो बोलो ही मत, आपको तो समझना चाहिए उसकी तबीयत ख़राब है। डेली तो वही खाना नाश्ता बनाती है, एक दिन आप बना दोगे तो क्या हो जाएगा? खैर छोड़ो, आप लोगों को जो मानना है मानिए। उसकी तबीयत बहुत ख़राब है और आज वो शाम तक काम करने के लिए नहीं उठ पाएगी। मैं उसी के लिए दवा लेने जा रहा था बाहर। माँ, अगर आप यकीन कर सकते हो तो कर लो, मैं सच कह रहा हूँ माँ, सुमन कोई नखरा नहीं कर रही, उसकी सच में बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है।
उसको तो मैं देख लूँगी बाद में, लेकिन बड़ी बहू सबके लिए बहुत लेट हो रहा है, जाके तू ही खाना बना ले आज। ठीक है माँ जी, आप बोलती हो तो बना ही लेती हूँ। ला बहू, कुछ मदद करवा दूँ तेरी? नहीं नहीं माँ जी, मैं बना लूँगी, आप परेशान मत होइए। अरे सरला बहन, कहाँ हो? अरे सावित्री, किचन में हूँ, इधर ही आ जा। अरे आज किचन में क्या कर रही है? और तेरी बड़ी बहू खाना बना रही है, छोटी बहू कहाँ गई? दीदी रोटी बन गई क्या? दो रोटी ले लेती हूँ, खाना खा के फिर दवाई खाना है। ये दवाई लेकर आ गई हूँ, खाली पेट नुकसान करेगी। देखो देखो इसकी नौटंकी, मेरे सामने ना तुम्हें ज़्यादा नौटंकी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तबीयत खराब है, ये नौटंकी किसी और को दिखाना, मेरे सामने तुम्हारा ये ड्रामा नहीं चलने वाला। दवाई खानी है इसीलिए खाना लेने आई हूँ, ज़्यादा नौटंकी मत करो। तुम्हें जरा से भी शर्म नहीं है क्या? तुम्हारी माँ ने यही सिखा कर भेजा है कि जेठानी और सास खाना बनाएगी और तुम निकाल के महारानी के जैसे खाना खा लेना। क्यों सासू माँ, अगर छोटी बहू बीमार पड़ी है तो क्या जेठानी और सासू माँ का बनाया हुआ खाना नहीं खा सकती? कि कौन सा नियम कानून है? ऐसा है कि ज़्यादा मुझे नियम कानून मत बताओ, शर्म लिहाज तो है नहीं तुम में। नहीं माँ जी, मैं कानून नियम बताने वाली कौन होती हूँ? मैं तो इस घर में जब से आई हूँ हमेशा से आपको अपनी माँ और जेठानी को हमेशा अपनी बड़ी बहन ही समझती आई हूँ, लेकिन मैं गलत थी सासू माँ। आज मैं जो एक दिन के लिए बीमार पड़ गई, मुझे मेरी औकात याद दिला दी आप लोगों ने। मैं तो फिर भी उठ रही थी कि बच्चे लोग का नाश्ता बना दूं, लेट हो जाएंगे स्कूल के लिए, लेकिन इन्होंने ही बोला कि तेरी रात भर बुखार से तड़प रही थी, आज का खाना भाभी बना लेगी।
इसमें इतना क्या गलत हो गया दीदी? मैं भी तो एक इंसान ही हूँ ना। बीमारी की हालत में तो कोई गैर भी मदद कर देता है, लेकिन आप लोग तो मेरे अपने होकर एक दिन मेरी मदद नहीं कर सकते मेरी बीमारी में। और दीदी आप आप तो हमेशा मुझमें कमियां ढूंढते रहते हो। आपको तो बस एक मौके की तलाश होती है कि कब एक मौका मिले और आप सासू जी से मेरी शिकायत करो, मुझे डांट पड़वाओ। देखो देखो सासू माँ क्या बोल रही है, कैसे नाटक कर रही है। ऐसा है देवरानी जी, आप मुझ पे मत डालो ये सब। मैं क्या गलत कह रही हूँ दीदी? जो सच है वही कह रही हूँ। एक बात बताओ दीदी, जब से मैं इस घर में आई हूँ मुझे भी पता है कि सारे बच्चे लोग आपके ही हैं, मेरे तो भी कोई बच्चा भी नहीं है, तो क्या मैं सबके लिए नाश्ता टिफिन टाइम पर नहीं देती हूँ? हमेशा करती आई हूँ, लेकिन आज मेरी तबीयत क्या खराब हो गई, आप लोग दोनों मेरे पीछे पड़ गए। अभी मैं क्या कर रही थी, यही लेने आई थी ना कि एक रोटी खाकर दवा ले लूँ, उसके बाद तब तबीयत ठीक हो जाएगा तो काम करने लगूँ, लेकिन आप लोग तो एक दिन में मुझे रोटी बनाकर नहीं देना चाहते हो। आखिर क्यों? क्योंकि ये खाना मैंने नहीं आपने बनाया है इसीलिए। और उधर सासू माँ एक बार भी नहीं पूछा कि बहू तुझे क्या हो गया है, कैसी तबीयत है तेरी, बस प्रवचन सुनाने में लगी हुई है। जेठानी और सास का बना हुआ खाना नहीं खाना है। आप लोग बताओ, अगर सबसे छोटी वाली बहू की तबीयत खराब हो जाए तो क्या भूखी मर जाए? आप लोगों का बनाया हुआ खाना नहीं खाए तो कहाँ जाए? क्या पड़ोसी के घर खाना मांगने जाएगी? दवाई अगर उसको खानी है तो खाना कहाँ खाएगी? इसीलिए मम्मी जी, आज के ज़माने में कोई भी बड़े परिवार में नहीं रहना चाहता। आखिर ऐसा परिवार भी किस काम का? परिवार का मतलब होता है कि एकजुट होकर रहें, एक दूसरे के सुख दुख में साथ खड़े हों। ऐसा परिवार नहीं कि एक की तबीयत खराब हो जाए तो उसको एक गिलास पानी देने वाला भी कोई नहीं हो। तो बिल्कुल सही कह रही है बहू। सावित्री बहन, वैसे तो ये तेरे घर का मामला है, मुझे बोलना नहीं चाहिए, पर फिर भी मैं बोल रही हूँ, तू इस घर की बड़ी है, आखिर देवरानी जेठानी दोनों बहुओं को तुझे ही साथ लेकर समझना चाहिए, साथ लेकर चलना चाहिए। दोनों बहुओं में भेदभाव न करे। घर को बनाए रखना, घर को संभाल रखना और घर को टूट कर बिखरने न देना, ये सब तेरी जिम्मेदारी है। मैं तो सही कहती हूँ तुझे, अभी भी तेरे पास वक्त है, समय है, कहीं ऐसा ना हो कि दोनों बहुएं एक दूसरे को देखना भी पसंद ना करें, नहीं तो तेरे इस घर परिवार को बिखरते देर नहीं लगेगी। और बड़ी बहू तुम, और ये क्या तुमने लगा के रखा है, नाश्ता सब छोटी ही बना कर देगी। अरे बच्चे लोग तुम्हारे हैं, तो क्या तुम अपने बच्चों को टाइम पे नाश्ता खाना बनाकर नहीं दे सकती? अगर सारी चीज़ें छोटी ही करेगी तो तुम क्या करोगी? इतना बड़े दिन में क्या काम करते हो अगर तुम अपने बच्चों का भी ध्यान नहीं रख सकती हो तो? एक तो छोटी तुम्हारे बच्चों के लिए सुबह उठकर नाश्ता बनाती है, उनको रेडी करती है, टिफिन बनाती है। तुमको उसका एहसान मानने के बजाय अगर वो एक दिन नहीं बना पाए तो तुम उसके लिए ऐसी बातें कर रही हो, उसको दो रोटी बना के नहीं दे सकती दवाई खाने के लिए। अरे तुम्हें तो छोटी के एहसान मानना चाहिए कि तुम्हें इतनी अच्छी देवरानी मिली है, और तो और ऊपर से तुम अपनी सास के भी कान भरती रहती हो।
बड़ी बहू, मुझे एक बात सच सच बताओ कि अगर तुम छोटी बहू की जगह होती और छोटी बहू तुम्हारी जगह होती और यही सब तुम्हारे साथ हो रहा होता तो बताओ तुम पर क्या बीतती? जितना छोटी बहू बर्दाश्त कर रही है, क्या तुम बर्दाश्त कर लेती? हमेशा समाज में बहू को ही गलत ठहराया जाता है। ज़रूरी नहीं है कि हर समय पर बहू ही गलत हो। कभी-कभी सास को भी समझने में गलती हो जाती है, वो नहीं समझ पाती कि वो सही कर रही है या गलत कर रही है। छोटी बहू, तुम अपने कमरे में जाओ, बड़ी बहू अभी तुम्हारे लिए खाना लेकर आएगी। ये क्या लेकर आएंगे आंटी जी? नहीं बहू, मैंने बोला ना, तुम जाओ अपने कमरे में। ठीक है आंटी जी। बड़ी बहू, खाना अगर बन गया है तो खाना लेकर छोटी के कमरे में जाओ, उससे थोड़ी देर बातचीत करो, उसको खाना दो और जो भी पुरानी गलतियां हैं उसके लिए माफ़ी मांगो। और हाँ बहू, दोबारा कभी इन गलतियों को दोहराने की कोशिश मत करना। और सावित्री दीदी, अगर तुम अपने घर परिवार में खुशहाली चाहती हो तो अपने बहुओं में कभी भेदभाव मत करना। तुम्हारी दो बहुएं हैं, दोनों एक समान हैं। तुम हमेशा इनको यही सिखाओ कि दोनों मिलजुल कर काम करो और सुख दुख में एक दूसरे का साथ दो, नहीं तो तेरा घर परिवार अच्छा नहीं चल पाएगा। प्यार से हर चीज़ संभाली जा सकती है। अभी भी वक्त है तुम्हारे पास, अपने घर परिवार की खुशियों को समेट लो। शायद तुम सही कह रही हो सरला बहन, तुमने तो मेरी आंखें ही खोल दी। मैं भी ये क्या पता नहीं कौन से ख्यालों में पड़ी बड़ी थी कि सास जेठानी खाना नहीं बना सकती, सिर्फ छोटी बहू को ही खाना और घर के सारे काम करना चाहिए। भूल गई थी मैं कि आखिर वो भी तो एक इंसान है, कभी उसकी भी तो तबीयत खराब हो सकती है और अगर हम लोग थोड़ी मदद उसकी कर देंगे तो हम कौन सा छोटा हो जाएंगे। बड़ी बहू, जा छोटी को खाना देकर आना और उसे दवाई भी खिला कर आना और थोड़ी देर बैठना उसके पास, उसका हालचाल पूछ लेना बहू। ऐसे मन मुटाव से घर गृहस्थियाँ बर्बाद हो जाती हैं। हमें मिलजुल कर हमेशा रहना है, इस घर परिवार को जोड़ के रखना है और बड़ी बहू होने के नाते मेरे बाद ये जिम्मेदारी तेरी है। जी माँ जी, माफ़ कर दीजिए, गलती हो गई मुझसे। कोई बात नहीं, जो होता है सब अच्छे के लिए होता है। तुम लोगों को एहसास तो हो गया कि तुम जो कर रहे हो गलत कर रहे हो। अच्छा, अब चलती हूँ मैं। तो दोस्तों, कहीं आप लोगों के घर में तो ऐसा नहीं होता? ध्यान रखिए, हर रिश्ते बहुत नाजुक होते हैं। रिश्तों की डोर जितना अच्छे से संभालोगे उतनी लंबी चलेगी। इस बारे में आपकी क्या राय है, हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो में नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को राम राम। अपना और अपने घर परिवार का ध्यान रखिए।